हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। आज हम लाए हैं क्लास नाइन्थ के बच्चों के लिए आपका चैप्टर नंबर फाइव, जो कि आपका भूगोल का चैप्टर फाइव है, प्राकृतिक वनस्पति तथा वन्य प्राणी। इसके हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जिसमें आपका पूरा चैप्टर कवर हो जाएगा और मोस्ट Important Questions देखेंगे। आपको पता है हमारा देश भारत विश्व के प्रमुख बारह जैव विविधता वाले देश में से एक है। लगभग सैंतालीस हज़ार विभिन्न जातियों के पौधे पाए जाने के कारण ये देश विश्व में दसवें स्थान पर, एशिया के देशों में चौथे स्थान पर है। भारत में लगभग पंद्रह हज़ार फूलों के पौधे हैं, जो कि विश्व में फूलों के पौधों का छः परसेंट है। भारत देश में बहुत से बिना फूलों के पौधे हैं, जैसे कि फर्न, शैवाल, एल्गी, कवक, फंजाई भी पाए जाते हैं। भारत देश में नवासी हज़ार जातियों के जानवर तथा विभिन्न प्रकार की मछलियाँ ताज़े तथा समुद्री पानी में पाई जाती हैं। प्राकृतिक वनस्पति का अर्थ है वनस्पति का वह भाग जो मनुष्य की सहायता के बिना अपने आप पैदा होता है और लंबे समय तक उस पर मानवीय प्रभाव नहीं पड़ता। इसे अक्षत वनस्पति भी कहते हैं। वह वनस्पति जो कि मूल रूप से भारतीय, उसे देशज पौधे कहते हैं। जो पौधे भारत के बाहर आए से आए हैं उन्हें विदेशज पौधे कहते हैं। मरुस्थल की बलुई मृदा में कटीली झाड़ियाँ तथा नदियों के डेल्टा क्षेत्र में पर्णपाती वन पाए जाते हैं। पर्वतों की ढलान में जहाँ मृदा की परत गहरी है वह शंकुधारी वन पाए जाते हैं। भारत में निम्न प्रकार की प्राकृतिक वनस्पतियाँ पाई जाती हैं, जैसे उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, उष्णकटिबंधीय कंटीले वन, पर्वतीय वन, मैंग्रोव वन। अब उष्णकटिबंधीय वन में व्यापारिक महत्वपूर्ण महत्व के कुछ वृक्ष पाए जाते हैं, जैसे आबुन यानी एबोनी, महोगनी, रोजवुड, रबड़ और सिंकोना। उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन भारत में सबसे बड़े क्षेत्र में फैले हुए वन हैं। उन्हें मानसूनी वन भी कहते हैं और ये क्षेत्रों में सत्रह सेंट सत्तर सेंटीमीटर से दो सौ सेंटीमीटर तक वर्षा होती है। ये वन झारखंड, पश्चिम उड़ीसा और छत्तीसगढ़ में पाए छत्तीसगढ़ में पाए जाते हैं। और इनमें सबसे ज़्यादा प्रजाति सागौन तथा व्यापारिक महत्व के वृक्ष पाए जाते हैं, जैसे बांस, शीशम, चंदन, रवीर, कुसुम, अर्जुन, शहतूत। शुष्क पर्णपाती वन क्षेत्रों में पाए जाते हैं, जहाँ सत्तर सेंटीमीटर से सौ सेंटीमीटर के बीच होती है। ये वन उत्तर प्रदेश तथा बिहार के मै मैदानों में पाए जाते हैं। उष्णकटिबंधीय कंटीले वन में क्षेत्र में सत्तर सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है तथा वन ये वन गुजरात, राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश तथा हरियाणा में पाए जाते हैं।
उष्णकटिबंधीय कंटीले वन के क्षेत्र मुख्य पादप प्रजातियाँ अकासिया, खजूर, यूफोरिया तथा नागफनी ये कंटाई है। हज़ार मीटर से दो सौ हज़ार मीटर तक की ऊंचाई वाले क्षेत्रों में आर्द्र शीतोष्ण कटिबंधीय वन पाए जाते हैं। इनमें चौथी पत्ती वाले ओक तथा चेस्टनट जैसे वृक्षों की प्रधानता होती है। पंद्रह सौ से तीन हज़ार मीटर की ऊंचाई के बीच शंकुधारी वृक्ष वृक्ष जैसे चीड़ यानी पाइन, देवदार, सिल्वर फर, स्प्रूस, सीडर आदि पाए जाते हैं। छत्तीस सौ से अधिक ऊंचाई पर शीतोष्ण कटिबंधीय वनों तक घास के मैदानों का स्थान अल्पाइन वनस्पति ले जाती है। सिल्वर फर, जूनियर पाइन व चर्च वर्च इन वनों के मुख्य वन है वृक्ष है। इन वनों में प्राय कश्मीर, महामृग, चित्रा, हिरण, जंगली भेड़, खरगोश, तिब्बती बारहसिंगा, याक, हिम, तेंदुआ, गिलहरी, रीछ, आइबेक्स, कहीं कहीं लाल पांडा, घने बालों घने बालों वाली भेड़ तथा बकरियाँ भी पाई जाती हैं। अब मैंग्रोव वन क्या है? यह वनस्पति पर्वतीय क्षेत्र में जहाँ ज्वार भाटा आते हैं वहाँ की सबसे महत्वपूर्ण वनस्पति है। मिट्टी और बालू इन तटों पर एकत्रित हो जाते हैं। घने मैंग्रोव एक प्रकार की वनस्पति है जिसमें पौधों की जड़ें पानी में डूबी रहती हैं। गंगा, ब्रह्मपुत्र, महानदी, गोदावरी, कृष्ण, कावेरी नदियों के डेल्टा भाग में ये वनस्पति मिलती है। गंगा जो कि ब्रह्मपुत्र डेल्टा में सुंदरी वृक्ष पाए जाते हैं जिसमें ब्रह्मपुत्र लकड़ी प्राप्त होती है। नारियल, ताड़, क्योड़ा, वेंगोर वृक्ष भी इन भागों में पाए जाते हैं। इन क्षेत्र का रॉयल बंगाल टाइगर प्रसिद्ध जानवर है। भारत में प्राय औषधि के लिए प्रयोग होने वाले कुछ पादप हैं सर्पगंधा, जामुन, अर्जुन, बाबुल, नीम, तुलसी, पादप और कचनार। भारत विश्व विश्व विभिन्न प्रकार की प्राणी संपत्ति में धनी तथा यहाँ की जीवों की नवासी हज़ार प्रजातियाँ मिलती हैं। देश में बारह सौ से अधिक पक्षियों की प्रजातियाँ पाई जाती हैं। यहाँ कुल विश्व का तेरह परसेंट, यहाँ मछलियों का पच्चीस सौ प्रजातियाँ जो कि विश्व का लगभग बारह परसेंट है। भारत के विश्व के पाँच से आठ प्रतिशत तक उभयचरी, सरीसृप तथा स्तनधारी जीव जानवर भी पाए जाते हैं। भारत में स्तनधारी जानवरों की सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। ये असम, कर्नाटक और केरल के उष्ण तथा आर्द्र वनों में पाए जाते हैं। एक सींग वाले गेंडे अन्य जानवर हैं। भारतीय जीव सुरक्षा अधिनियम सन उन्नीस सौ बहत्तर में लागू किया गया था। भारत विश्व का अकेला देश है जहाँ पे शेर और बाघ दोनों पाए जाते हैं। भारतीय बाघों का प्राकृतिक वास गुजरात के गिर जंगल में है। बाघ मध्य प्रदेश तथा झारखंड के वनों, पश्चिम बंगाल के सुंदरवन तथा हिमालय क्षेत्र में पाए जाते हैं। भारत के नाली, नदियों, झीलों, समुद्री क्षेत्रों में कछुए, मगरमच्छ और घड़ियाल भी पाए जाते हैं। घड़ियाल मगरमच्छ की प्रजातियाँ एक ऐसा प्रतिनिधि है जो कि विश्व में केवल भारत में पाया जाता है। भारत में अनेक रंग बिरंगे पक्षी पाए जाते हैं जैसे मोर, बत्तख, तोता, मैना, सारस, कबूतर आदि कुछ पक्षी प्रजातियाँ जो कि देश के वनों तथा आर्द्र क्षेत्रों में रहती है।
और बहुत से कीड़े मकोड़े फसलों, फलों और वृक्षों के परागण की मदद करते हैं और हानिकारक कीड़ों पर जैविक नियंत्रण रखते हैं। प्रत्येक प्रजाति का पारिस्थितिक तंत्र में योगदान है, अतः उनका संरक्षण अनिवार्य है। पारिस्थितिक तंत्र के असंतुलन का मुख्य कारण लालची व्यापारियों का अपने व्यवसाय के लिए अत्यधिक शिकार करना है। रासायनिक और औद्योगिक अवशिष्ट तथा तेजाबी जमाव के कारण प्रदूषण, विदेशी प्रजातियों का प्रवेश, कृषि तथा निवास के लिए वनों की अंधाधुंध कटाई पारिस्थितिक तंत्र के आंदोलन का कारण है। भारत देश में पादप और जीव जीवन की सुरक्षा के सरकार ने कई उद्यम जो कदम है वो उठाए हैं। देश में चौदह जीव मंडल निश्चय स्थापित किए गए हैं। इनमें से चार सुंदरवन यानी पश्चिम बंगाल में, नंदा देवी उत्तर प्रदेश में, मन्नार की खाड़ी तमिलनाडु में और नीलगिरी केरल, कर्नाटक और तमिलनाडु में की गणना विश्व के जीव मंडल निश्चय से की गई है। सन उन्नीस सौ बानवे में सरकार भारत द्वारा पादप उद्यानों को वित्तीय तथा तकनीकी सहायता देने की योजना बनाई गई है। शेर संरक्षण, गैंडा संरक्षण, भारतीय भैंसा संरक्षण, पारिस्थितिक तंत्र के संतुलन में कई योजनाएँ बनाई हैं। नवासी राष्ट्रीय उद्यान, उनतालीस पक्षी आश्रय स्थल और कई चिड़ियाघर राष्ट्र की पादप और जीवन संबंधी की रक्षा के लिए भी बनाए गए हैं। तो यहाँ पे आपका पूरा जो चैप्टर है वो कवर हो गया। अब पहला प्रश्न है, भारत में कितने प्रकार की पादप प्रजातियाँ पाई जाती हैं? तो भारत में सैंतालीस हज़ार पादप प्रजातियाँ और नवासी हज़ार जंतु प्रजा जंतु प्रजातियाँ पाई जाती हैं। भारत का वनस्पति जगत में विश्व में कौन सा स्थान है? तो दसवां स्थान है। वनस्पति क्या होती है? एक क्षेत्र विशेष उगने वाली प्राकृतिक पेड़ पौधे की वनस्पति कहा जाता है। अब अक्षत वनस्पति कैसे कहते हैं? वह वनस्पति जो मनुष्य के सहायता के बिना अपने आप पैदा होती है और लंबे समय तक उस पर मानव प्रभाव नहीं पड़ता, उसे ही अक्षत वनस्पति कहते हैं। फिर है देशज वनस्पति किसे कहते हैं? तो वह वनस्पति जो कि मूल रूप से भारतीय ही हो उसे देशज वनस्पति कहते हैं। पादप और जंतु जगत की विपुल विविधता के जिम्मेदार घटक कौन कौन है? तो भूभाग, मृदा, तापमान, वृष्टि और सूर्य का प्रकाश। उस राज्य का नाम लिखो जिसमें वन आवरण अधिकतम है। तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में वन आवरण अधिकतम है। फिर है प्रश्न, सन उन्नीस दो हज़ार एक में वनों का कुल क्षेत्रफल कितना प्रतिशत था? तो बीस पॉइंट पचपन प्रतिशत था। फिर है पारिस्थितिक तंत्र किसे कहते हैं? तो जब वनस्पति बदल जाती है तो प्राणी जीवन नहीं बदली जाती है। किसी भी क्षेत्र के पादप और भौतिक पर्यावरण से अंतर वंचित होते हैं, इन्हें ही पारिस्थितिक तंत्र कहते हैं। जीवोम किसे कहते हैं? तो धरातल पर वह एक विशेष प्रकार की वनस्पति या प्राणी जीवन वाले विशाल पारिस्थितिक तंत्र को जीवोम कहते हैं। भारत में कितने प्रकार की वनस्पति पाई जाती है? तो उष्णकटिबंधीय वन, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, उष्णकटिबंधीय कटीले वन झाड़ियाँ, पर्ण पर्वतीय वन और मैंग्रोव वन। फिर है भारत में हाथी कहाँ पर पाए जाते हैं? तो असम, कर्नाटक और केरल। फिर लास्ट क्वेश्चन है, भारतीय जीव सुरक्षा अधिनियम कब लागू किया गया? तो सन उन्नीस सौ बहत्तर में लागू किया गया। तो यहाँ पे आपका जो चैप्टर है जो कि मेन मेन इन सब के बारे में था, वो हमने ऊपर इंट्रोडक्शन में पढ़ लिया। बाकी आपको इनके बारे में अच्छे से कि कौन से आ, आ, कौन से प्रकार के पेड़ और उनके नाम, जैसे आ, सिंकोना कहाँ पाया जाता है, ये सारे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो आपको इन सब के बारे में भी अच्छे से पढ़ना है और याद करना है। और इनके बारे नाम तो पता ही है आपको, जो कि ये सारे इंट्रोडक्शन में ही बता दिया गया था। तो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। एंड नेक्स्ट चैप्टर हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। वीडियो को लाइक ज़रूर करिए और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिए। Thanks for watching, bye bye guys.